महराष्ट में बीजेपी और शिवसेना के बीच दिवारों पर लराई शुरू हो गई है शिवसेना ने अब बीजेपी पर आरूप लगाया है कि ये बीजेपी वालों की ही कर्तूत है दरसल मुख्यमंतरी उद्धव ठाकरे के बंगले वर्षा की दिवारों पर नफरत की इवादत लिखी पाई गई है नफरत का ये संदेश महराष्ट के नए मुख्यमंतरी उद्धव ठाकरे के बारे में है वर्षा बंगले के कमरे के दिवार पर लिखा मिला है इस शंदेश में कहीं भी साफ तौर पर नए मुख्यमंदरी उद्धव ठाकरे का नाम नहीं लिखा है लेकिन यूटी का मतलब उद्धव ठाकरे निकाला जा रहा है इसके अलावा शट अप, बीजेपी रॉक्स, फडनविस रॉक्स जैसे स्लोगन भी दिवारों पर लिखे मिले हैं देविंदर फडनविस की पतनी अमरिता फडनविस ने शिवसेना और उद्धव ठाकरे के खिलाफ जिस तरह से टूइट किये है उसके बाद सामने आए इन नफरत भरे संदेशों को लेकर राजनीती भी शुरू हो गई है शिवसेना के नेताओं का आरोप है कि क्या सत्ता जाने के बाद फडनविस परिवार उद्धव ठाकरे से इस कदर नफरत करने लगा है कि बीजेपी कारे करता ऐसे काम कर रहे है वहीं बंगले में रहे महराष्ट के पुर्व मुख्यमंतरी और अब के नेताओं पक्ष डेविंदर फडनविस का कहना है कि जब उन्होंने वर्षा बंगला खाली किया था तब वहाँ ऐसा कुछ नहीं था ये उन्हें बदनाम करने की कोशिस है बिरो रिपोट ओमेच नियूज और भी वीडियो देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं